हाई औरेवान वेरी गुड इवनिंग तो अल अफ यू गाईज तो स्टुडेंट्स आज यू नो मैंने आपको सुभग की वीडियो में भी बताया था कि जेके एसस भी अड़ा इस यूट्यूब चैनल पे आपको रेगुलर क्लासिस मिलेंगी हर एक सब्जेक्ट की डेली क्लास हुआ करेगी ठीक है जिसमें रिजनिंग और मैट्स का मैंने टाइमिंग बता दी थी जिन बच्चों ने लास्ट वीडियो नहीं देखे वो जाके वहां से देख लेंगे कुछ इस तरह से रहेगी कि डेली के आपको 10 questions दिये जाएंगे वो सारे questions उस estimate के हिसाब से बनाए जाएंगे जैसे question आपको पेपर में आ सकते हैं As you know BSF CSF में जैसे questions मैंने पढ़ाए थे वैसे हुबहु questions उसी type के questions वहां पे आये थे So students उसी चीज़ को continue forward करते हुए हम लोग मैंने ये decision लिया है कि मैं डेली के 10 questions decide किया करूँगा आपको जो आज शाम को वीडियो मिला करेगी 9 बजे 9 बजे जो आपको वीडियो मिला करेगी उसमें सिर्फ और सिर्फ questions होंगे आप लोगोंने उन सभी questions को solve करके अपने अपने जो answers है उनको comment box में type करना है बताना है ठीक है उसके बाद next day morning में next day morning 7 a.m. जैसे ही सुबा आप लोग उठा करोगे आपको उसकी solution वीडियो मिल जाया करेगी आपने बस solution वीडियो को देखना है आपने ये महसूस करना है महाँ पर कि आपने कौन सी technique लगाई है और सर ने कौन सी technique से उसको solve कर रहा है और आपका answer correct है या फिर गलत है अगर गलत है तो क्यों गलत है ठीक है स्टूडेंस उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारी basic videos classes नहीं देखी है तो आप लोग basic videos classes जुरूर देख लें जिसमें के बच्चे के basic doubts हैं वो सारे clear हो जाएंगे दिक्कत आएगी इस number पे मुझे whatsapp कर ले ना नहीं तो आप चैनल की playlist में जाके basic video सारी की सारी देख सकते हैं सो without further ado question number one पे चलते हैं students this is your question number one of today question आपका है time speed and distance topic की बात करेंगे दो से तीन questions आपके पूछे जाना है जेके SSB class 4 और आपके JKP के paper में clear so question is a car covers a certain distance कुछ distance वो cover करती है इतनी speed पे 7 गंटे में ठीक है यह kilometer कर लेना पर आर कर लेना इसको ठीक है इसको मैं यहां लिख देता हूँ 54 km पर आर 7 गंटे में what should be the speed of the car to cover same distance जितना distance उसने यहां पे cover किया उत्रा ही distance अगर उसको 6 गंटे में cover करना हो तो उसको किस speed से यहां पे चलना होगा तो this is your question इसको आप लोग अपने हिसाब से solve करेंगे उसके बाद आप लोग answer इसका comment box में type करेंगे clear next question is pipe x can fill a tank in 12 hours pipe y fill the same tank in 36 hours in how many hours both pipe x and y together can fill one third part of the tank so students इसको आप लोग shortcut तरीके से भी मैंने सिखाया हुआ कैसे करते हैं वैसे भी कर सकते हैं basic से भी कर सकते है make sure आप दोनु तरीके से इसको solve करे answer यहां पे ध्यान यह रखना यहां पर उसने one third tank का पूचा है तो आप एहले total time निकाल देना उसको one third से divide कर लेना clear so this will be your question number two of today very very important question पका आएगा ऐसा question next next question आपका simple question है average sorry percentage की उपर based है percentage की बात करेंगे so students percentage में भी आपको दो से तीन questions पूछे जाने है 20 में से ठेक है एक एक topic अपने आप में important है आप लोगों ने अगर channel की playlist में जाके देखोगे वहाँ पे आपको एक playlist मिलेगी jkssb class fourth maths के नाम से सभी topic मैंने detail में वहाँ पे discuss करे हुए है तो आप लोग जरूर वहाँ पे जाके उन वीडियो को एक बार जरूर देख लें तो question is if s is 160% of t then t will be but percent of s तो इस तरह से आपने पहले s और t को आपस में ratio निकाल ले ना फिर उनकी percentage निकाल सकते हो है ईजी लिए आप निकाल लोगे next question question number four is of ratio and proportion very very important topic students ratio proportion आएगे इसमें से question पक्का आने या दो से तीन question ठीक है so question is the ratio of two numbers is 14 ratio 25 चोदा और पचीस की ratio है आपकी किसकी दो numbers की जो आपके दो number है if the difference between if the difference between them is 264 अगर उनके बीच का difference 264 का है तो आपने बताना है दोनों में से जो है वो कौन सा question दो कौन सा number जो है वो छोटा number उन में से कौन सा होगा so this is your important question basic से भी आपको मैंने सिखाया हुआ और shortcut से भी आप लोग इसको 10-14 second में solve कर सकते हो करके आपने answer comment box में बताना है question number 5 की बात करेंगे question is saying 40 persons can repair a bridge in 12 days if 8 more person join them then in how many days bridge can be repaired अगर कोई काम 12 दिन में हो सकता है अगर कोई काम 12 दिन में हो सकता है so students आपने ये बताना है कि अगर 8 बंदे वहां पर और join कर दिये जाए 8 बंदे मतलब 40 में 8 चार्ट और जोड़के उनको 48 बना दिये जाए तो आपने बताना है कि वो कितनी दियर में काम खतम हो सकता है काफी अच्छा question है ये question आपको paper में ऐसा पका बनेगा next question average का question है ये simple question है जिसको ये average का topic पड़ा होगा वो easily this question को solve कर पाएगा clear? so question is if the average of 5 consecutive odd numbers consecutive का मतलब होता है लगातार कि अगर 5 लगातार odd number का जो average है वो 17 है students जो बच्चा इस question को shortcut से नहीं कर पाएगा 3 second के अंदर वो जरूर एक बार average की basic class देख लेगा क्योंकि उसमें मैंने पूरी detail में एक एक चीज़ आपके साथ वहाँ पे discuss करी है तो make sure आप सब उसको जरूर देख लें क्योंकि उसी से आपके ऐसे questions 2-2 second में आप solve कर सकते हो next question question number 7 आपका profit and loss का question है कुछ बच्चों के मन में doubt है कि class fourth में ऐसा topic नहीं आएगा students क्योंकि आपके syllabus में percentage है और ये पूरा का पूरा topic percentage के उपर based है तो आप लोग इसको छोड़के नहीं जा सकते paper के लिए make sure आप सब ये topic करके जाएं नहीं आएगा तो कोई बात नहीं क्योंकि ये jkp के paper में आता है तो आप लोग उसके लिए भी preparation साथ के साथ अपनी रख सकते हैं make sure आप सब ये जरूर करके जाएं ये बला topic ठीक है simple question है selling price आपको दे रखी है profit percent दे रखी है cost price आप से पूछी है simple concept से हो जाएगा next question a train covers a certain distance at a speed time and distance का question है simple question आप लोग अराम से इसको solve कर सकते हो basic convergence कैसे होती है क्या होता है मैंने सब कुछ आपको detail में पढ़ाया हुआ है clear so question is saying a train a train covers a certain distance at a speed of at a speed of 45 meters per second in 15 minutes how much time it will take to cover how much time it will take to cover the same distance at the speed of 60 meter per second options are 3.25 4.75 6.75 11.25 make sure guys आपको hours को minute में convert करना आता हो minute को seconds में convert करना आता हो और इनका reverse important है seconds से minute कैसे बनाते हैं और minutes से hours कैसे बनाते है यह चीज़ आपको आनी चाहिए जिन बच्चों को नहीं आती है class की basic classes एक बार जरूर देख लेना आपके doubts clear हो जाएगे next question simple interest compound interest का topic है sum of 3460 simple interest पर लेंट करा गया अगर rate of interest 5% पर रैनम है तो आपने बताना है simple interest कितना बनेगा 5 साल में तो यह आपका question है guys simple question है यह आप easily कर सकते हो next question yeah so आज का यह last question रहेगा question number 10 so successive discount दे रहे दिये जा रहे है दो 25% और 20% का आपने बताना है net कितने percent उसको discount मिलेगा ठीक है options are 42.5% 45% 50% and 40% so students that's it यह 10 question है जो बच्चा 10 में से 8 question बना जाएगा उसका level काफी अच्छा माना जाएगा जो कम करेगा वो अपने आपको improve करे day by day basic classes जितनी हो सकती है उतनी देख लीजिए उसके साथ साथ 25 mock test आपके मैंने कराए है उसका description box में आपको link दोनों के मिल जाएंगे basic classes as well as of mock test तो बस वही अगर आप करके चले जाते हो तो आराम से आप JKSSB class 4th में अपना post जो है वो पक्की कर सकते हैं ठीक है clear so that's it students telegram channel पर जोड़ना जोइन कर लीजिए solution video आपको daily अगले दिन morning 7am में मिल जाये करेगी ठीक है सुबह उठते ही पढ़ो और उसके बाद पूरा दिन मस्ती करो यह मैंने आपके लिए लिग दिया है क्योंकि आपके दिल को भी satisfaction रहेगी कि although admit cards are not out yet but आप लोग को पूरी की पूरे touch में हो 10 दिन ह हमारा चलेगा math इसी तरह से 10 mock test मतलब 10 into 10 100 questions हमारे हो जाएंगे इन ही 100 question में मैं आपको पूरा का पूरा math साब का cover करा दूगा clear so guys solution और आपने जतना हो सकता है session को share करिए बाकी आपको जवर्दस्त classes jksb-614 पे English और जिक्के की problem आ रही थी दोनों solve हो गई है आपको special classes इसकी भी मिलना start हो जाएंगी thank you so much guys god bless you all that's all in this video stay connected stay safe thank you